आइब्रो ग्रोथ करने से रिलेटेट में एक पीछले वीडियो में शेर किया था जो अक्सर लोग को भर भर की कमेंट आ रहा था कि एक आइब्रो ग्रोथ करने से रिलेटेट एक न्यू वीडियो मेरी लिए बना दीजे तो ये वीडियो अक्सर लोग का डिमांड भी बनाया तुप चलिए में जानते हैं इभरो गोध करने का य्वी जानते हैं jsad करना बहुत ही ज़दा आशान है लेकिन प्रकुर्टिक तरीके से इभरो गोध किया जाता है तो यह वीडियो परहत है और उसकी बहुत ही जानते हैं और व्रू कैसे डा करते हैं जानते हैं आपको पता है भरपूर माता में शल्फर पाया जाता है और हाँ यूज़ करना है जैसे कि आप यूज में देख रहे हैं यह बहुत सारा सब्सक्राइब अधीक होता है वाइट ओनियन का प्रयोग करते हैं तो वह ओनियन में वाइट होने की वज़ा से इसमें सल्फर की क्वाइंटिटी कम होती है इसी की वज़ा से उतना फास्ट वर्क नहीं करता है आपको यह बात का खास ध्यान रखना है तो लेटर की मदद से ग्रेट कर लें जब यह कद्दू कस हो जाए तो इसका जूस निकाले जबसे पहले आपको यह अलोवरा ओयल हमारे आपरो की ग्रोथ फास्ट करने के लिए बहुत ही जादा यूसपूर होता है थोड़ी सी मात्र में एड करनी है केस्टर डॉयल इन सब समागरी को अच्छी से एक साथ में जब यह मिक्स हो जाए तो यह एक कॉटन वॉल और बहुत है अपने आपरोज पी कम से कम आपको मसाज करनी है 15 मिनिट जितना जादा आप मसाज करेंगे उतना जादा आपके आपरोज करने के लिए बैनेफेस्ट रल हेगा आपरोज रेटेट कसी भी तरह की प्रॉब्लम स चुटकारा दिलाता है यह DIY Home Remedy तो एक बार मेरे कहने पर ट्राय जरूर करें अगर आप आप आपरोज वीडियो दिखना चाहते हैं तो इस हमें कम से कम 3-4 वीडियो आपरोज करने के लिए शैल क्या है अब जाकर चेक आउट करें प्लेलिस्ट में अदर्वाइस प्लेलिस इसका लिक डिस्क्रिप्शन में है और आपको स्कृण पर जो वीडियो नजर आ रहे है वो वीडियो पे क्लिक करके और सारे वीडियो देख सकते हैं आशार करती हूं कि यह वीडियो आपके लिए यूसफुल है लग प्यारा सहा से छोटा सा लाइक जब करें और चाल में तो इस जाल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाला वीडियो आप से मिस ना हो जाए और हाँ आप भी चाहते हैं कि यूटूब पे अगले दिन कौन सी वीडियो आने वाली है इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप इसली तरीके से आप पता कर सकते हैं कि अगले वीडियो किस टॉपिक पे आने वाल है फिर मिलते को न्यू इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ थेंक यू